दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम यहाँ पर हिंदी साहित्य की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम लोग पहुँच चुके हैं आपके छायावादी युग में। काफ़ी लोगों के कमेंट आए कि सर पूरे वीडियो आपको नहीं मिल रहे हैं, तो आपको बता दें लगभग पाँच छः पार्ट हमने कंप्लीट करा दिया था। क्या कंप्लीट करा दिया है और वीडियो कहाँ पर मिलेंगे, एक मिनट में आपको सब कुछ बता देते हैं। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करेंगे छायावादी युग, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपका आदिकाल जिसे वीरगाथा काल कहते हैं ये भी कंप्लीट हो चुका है। पूर्व मध्यकाल अर्थात भक्ति काल भी कंप्लीट हो गया है। उत्तर मध्यकाल जिसे रीतकाल कहते हैं ये भी कंप्लीट हो चुका है। ये जो आपका आधुनिक काल है इसका आधा पार्ट आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना, जो कि हमने काफ़ी अच्छी तरीके से कंप्लीट कराया है। बहुत सारा प्यार मिला है आप लोगों का, लाइक भी मिले हैं और काफ़ी लोगों के कमेंट भी आए थे कि सर अधूरी सीरीज को कंप्लीट करा दीजिए, ठीक है ना। तो देख सकते हैं भक्ति काल में पूरा का पूरा डिटेल से, है ना, निर्गुण काव्य धारा जिसे दो भागों में तोड़ा गया था, ज्ञानाश्रयी शाखा, प्रेमाश्रयी शाखा, है ना। ज्ञानाश्रय में आपके संत काव्य हैं, प्रेमाश्रय में आपके सूफी काव्य। निर्गुण काव्य धारा में रामाश्रयी शाखा और आपके कौन, तो आपके कृष्णाश्रयी शाखा, ये सभी आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। और आधुनिक काल में हम लोगों ने क्या पढ़ लिया है, तो आपका भारतेंदु युग भी पढ़ लिया है, द्विवेदी युग भी पढ़ लिया है। अब आपको पढ़ना है यहाँ पर छायावादी युग पढ़ना है और आपका यहाँ छायावादोत्तर युग आपको पढ़ना है। ये दो आपके वीडियो आपके बाकी रह गए हैं और कुछ आपके पॉइंट और आपके बाकी रह गए हैं, उसको भी आपको कवर करना है, ठीक है। सभी वीडियो आपको मिलेंगे हमारे प्ले लिस्ट में, जाइएगा वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है ना, जो कि आप देख सकते हैं इस प्रकार के थंबनेल में आपको मिलेंगे, ठीक है। हिंदी साहित्य में ये आपका दिया गया है और आपके यहाँ पर भक्ति काल जो आपका पूरा का पूरा आपका ए टू जेड आपको मिलेगा। वहीं पर रीत काल में जितनी भी आपकी हैं सब कुछ आपको इसी में मिल जाएगा। भारतेंदु युग हमने देखो कवर करा दिया है, वीडियो भी आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में, और आपके यहाँ पर द्विवेदी युग आपका मिल जाएगा, ठीक है ना। आप सभी लोगों का बहुत प्यार मिला था, है ना, यही कारण है कि आपकी जो सीरीज आपकी बाकी रह गई थी उस सीरीज को हम यहाँ पर आपको कंप्लीट करा देते हैं ताकि आपका हिंदी साहित्य जो आपका थ्योरी पोर्शन है पूरा आपका कंप्लीट हो जाए, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि आप सभी को वीडियो पसंद आए हैं तो लाइक भी करिएगा। और साथ में आपको बता दें कि हमारे चैनल पर अब आपको हिंदी साहित्य के ऑब्जेक्टिव की क्लास आपकी स्टार्ट हो गई है। शाम सात बजे आपकी हिंदी साहित्य की ऑब्जेक्टिव क्लास आपकी दी जा रही है, ठीक है, बिल्कुल क्रम से दी जा रही है, तो उसको भी आप डेली के डेली यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग यहाँ पर पढ़ लेते हैं छायावादी युग, जिसे हम लोग शुक्ल युग के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर दो मिनट हमने आपका समय लिया है, उस दो मिनट में आपको काफ़ी ऐसी जानकारी मिली है ताकि सभी वीडियो आपको मिल जाए, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर देखो सबसे पहले बात आती है कि छायावादी युग का जो समय है वो आपका कितना है, तो आपकी 1918 ईस्वी से लेके 1936 ईस्वी तक का जो समय है वो आपका छायावादी युग है और इसे हम लोग शुक्ल युग के नाम से भी जानते हैं। तो पहला पॉइंट आपका जरूरी है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के नाम पर इस युग को शुक्ल युग भी कहा जाता है, किंतु छायावादी युग के वास्तविक अर्थ लेकर विद्वान एक मत नहीं है। मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि जो आपका ये छायावादी युग है इसे हम लोग यहाँ पर शुक्ल युग भी कहते हैं। कारण क्या है कि कुछ लोग मानते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के नाम पर ही इस युग को शुक्ल युग रखा गया है, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल को नहीं मानते हैं, उनका मत आपका दूसरा दूसरा है। तो यहाँ पर देखिए दूसरा दिया है कि किंतु छायावादी युग के वास्तविक अर्थ को लेकर विद्वान एक मत आपके नहीं है। तो देख सकते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी इसे अन्योक्ति पद्धति, डॉक्टर नगेंद्र इसे स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह, रामचंद्र शुक्ल ने इसे शैली वैचित्र्य कहा है, है ना। जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं। कौन कौन? तो याद रखिए छायावादी युग में मुख्य रूप से कभी कभी क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि ये बताइए इनमें से कौन मुख्य रूप से आपके छायावादी आपके कवि हैं। तो आपके कौन हो जाएंगे? जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और आपके महादेवी वर्मा। ये मुख्य रूप से आपके कह सकते हैं कि छायावादी युग के आपके प्रमुख आपके स्तंभ है, मेन आपके यही आपके माने जाते हैं, ठीक है ना। जयशंकर प्रसाद ब्रजभाषा में कलाधर उपनाम से कविताएं क्या कह सकते हैं कि आपके करते हैं, किस नाम से? तो जयशंकर प्रसाद ब्रजभाषा में कलाधर उपनाम से कविता करते थे, ठीक है, करते थे। तो इनकी ब्रजभाषा की कविताएं चित्रधार में संकलित हैं, ठीक है। अगर पूछे कि जयशंकर प्रसाद की जो आपकी रचनाएं हैं वो आपकी कहाँ पर संकलित हैं, तो ब्रजभाषा की जितनी जो कविताएं हैं वो चित्र, चित्राधार में, किसमें? चित्राधार में आपकी संकलित हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं छायावादी के युग के प्रमुख आपके कवि कौन? तो जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, महादेव वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, बाबू गुलाब राय, नंद दुलारे वाजपेयी, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। ये आपके मुख्य रूप से आपके कह सकते हैं ये छायावादी आपके युग आपके कह सकते हैं कवि हैं, ठीक है ना। यहाँ पर देख सकते हैं, ध्यान दे सकते हैं कि रामचंद्र शुक्ल, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, बाबू गुलाब राय ने द्विवेदी युग एवं छायावादी दोनों में से सृजित साहित्य सृजन किया है। मतलब कह सकते हैं कि रामचंद्र शुक्ल हैं, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हैं, बाबू गुलाब राय ने, इन्होंने द्विवेदी युग में भी और आपके छायावादी युग दोनों में ही साहित्य में रचना इन्होंने किया है, साहित्य में सृजन किया है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपका है, इसलिए हमने बताया था कि मुख्य रूप से चार स्तंभ माने गए हैं, कौन? जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंद पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और आपके महादेव वर्मा, है ना। चलिए आते हैं यहाँ पर इनसे जुड़े हुए जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं वही आपको यहाँ पर पढ़ना है। छायावादी युग के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाएं। तो देखिए जयशंकर प्रसाद, सबसे पहले पॉइंट जयशंकर प्रसाद में, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इनका एक महाकाव्य है आपका कामायनी, है ना, कामायनी, आंसू, झरना, लहर और आपका प्रेम पथिक। अगर प्रेम पथिक की बात करते हैं तो आपके अतुकांत शैली में लिखी गई है, है ना। यहीं पर देख सकते हैं उर्वशी, है ना, अयोध्या का उद्धार, कानन कुसुम खड़ी बोली का प्रथम काव्य संग्रह है है ना। अगर क्वेश्चन पूछे कि खड़ी बोली का प्रथम काव्य संग्रह किसे बोला गया है तो आपके कानन कुसुम का, जो कि आपके जयशंकर प्रसाद का है। आपके दिमाग में एक पॉइंट ये भी आ रहा होगा कि यहाँ पर आपका उर्वशी दिया गया है। जी हाँ, उर्वशी लिखा है। जब ऑप्शन के अनुसार रामधारी सिंह दिनकर ना मिलेंगे तब आपको जवाब यहाँ पर देना है। समझ में आ गया ना? तो इस पॉइंट पर थोड़ा सा हाईलाइट कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए अगला दिया है वन मिलन और आपका करुणालय, ये आपके मुख्य रूप से है जो आपके एग्जाम में आती हुई आपके कामायनी है, आंसू है, प्रेम पथिक है और आपके उर्वशी और आपका कानन कुसुम, ठीक है। इतना पॉइंट हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं आपको पॉइंट दे दिया गया है कि रामधारी सिंह दिनकर ने भी उर्वशी की रचना की है। यदि विकल्प में जयशंकर प्रसाद एवं रामधारी सिंह दिनकर दोनों दिए गए हों तो ऐसी स्थिति में रामधारी सिंह दिनकर इसका सही उत्तर होगा। देखो हमने आपको बताया था ना कि दोनों ने ही किया है, लेकिन ऑप्शन के अनुसार आपको लगाना है। मेन फोकस आपके किस पर आपका है तो आपके रामधारी सिंह दिनकर। अगर ऑप्शन में रामधारी सिंह दिनकर नहीं है तब आपको यहाँ पर जयशंकर लगाना है, अगर दोनों हैं तब आपको रामधारी सिंह दिनकर लगाना है। समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आते हैं यहाँ पर आपके कुछ और भी दिए हैं, झरना, आंसू, लहर, कामायनी ही जयशंकर प्रसाद की छायावादी आपकी रचना है, ठीक है ना। ये जो आपकी रचना है वो कैसी छायावादी आपकी रचना है। देख सकते हैं कामायनी के बारे में, तो कामायनी जयशंकर प्रसाद की अंतिम कृति है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपको याद रखना है कि कामायनी जयशंकर प्रसाद की अंतिम कृति है, ठीक है। इनकी कृति झरना को छायावाद युग का प्रथम काव्य संग्रह माना गया है, ठीक है। क्या कह रहा है कि झरना को, कौन सा झरना को, झरना को छायावादी युग का प्रथम काव्य संग्रह माना गया है। एक पॉइंट अभी आपने और भी पढ़ा था कि कानन कुसुम, कानन कुसुम खड़ी बोली का प्रथम काव्य संग्रह है, ठीक है। क्या कानन कुसुम खड़ी बोली का प्रथम काव्य संग्रह है। यहाँ पर जो झरना दिया है, झरना को छायावादी युग का प्रथम काव्य संग्रह माना जाता है। दोनों पॉइंट एक साथ नोट करिएगा, ठीक है। आते हैं अगले प्रश्न को, और प्रश्न आपसे अगला दिया है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनका उपनाम क्या है? निराला है, ठीक है ना। जो भी उपनाम होते हैं वो आपके हमेशा एकल उद्धरण चिन्ह से आपके होते हैं, जैसे आपको ये दिया गया है, ठीक है ना। चलिए इनके क्या दिया है? अनामिका, परिमल, तुलसीदास, ठीक है। याद रखिए कि अगर एग्जाम में ये आ जाए तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा कि तुलसीदास, तो सोचो तुलसीदास ने किया, नहीं, तुलसीदास ने ही आपके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने तुलसीदास रचना किया है, ठीक है ना। यहाँ पर देख सकते हैं गीत का, यह ललित गीतों का आपका संग्रह थी, ठीक है। कुकुरमुत्ता, ठीक है, ये पूछा जाता है किसके? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के हैं। नए पत्ते, है ना, अड़िमा, बेला, आराधना, ये सभी आपकी हैं, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पर आपको दिया है महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा में देख सकते हैं यामा, रश्मि, नीरजा, सांध्यगीत, निहार, ये प्रथम काव्यकृति है। कौन सी? आपकी निहार, इनकी प्रथम काव्यकृति है।
अतीत के चलचित्र जो कि आपका एक रेखा चित्र है और आपका दीपशिखा। कुछ यहाँ पर देख सकते हैं कि रस्म, नीरजा, संध गीत और निहार के सभी गीतों का संग्रह जो मिलता है कहाँ पर मिलता है, तो आपके यामा में प्राप्त होता है। ठीक है, चलिए आते हैं अगला प्रश्न आपका सुमित्रा नंदन पंत। सुमित्रा नंदन पंत की बात करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि इनकी जो प्रमुख कृतियाँ हैं, रचनाएं हैं, वो आपकी लोकायतन है, गुंजन है, ठीक है, युगांत, पल्लव, युगवाणी, उच्छ्वास, वीणा, ग्रंथि, चिदम्बरा, कला और बूढ़ा चांद। तो देखो यहाँ पर जो आपके ये पॉइंट आपके दिए हैं ब्लैक वाले ना, वही आपके सबसे ज़्यादा पूछे गए आपके क्वेश्चन है, है ना। लोकायतन किसकी है? सुमित्रानंद पंत की है। गुंजन किसकी है? सुमित्रानंद पंत की है। पल्लव किसकी है? सुमित्रानंद पंत की है। चिदम्बरा किसकी है? सुमित्रानंद पंत की है। कला बूढ़ा चांद सुमित्रानंद पंत की और आपकी वाणी। समझ में आ गया होगा। अगला है जयशंकर उदय शंकर भट्ट। उदय शंकर भट्ट जो कि यहाँ पर दिया है अमृत और विष, है ना। जो उदय शंकर भट्ट की कौन सी है? अमृत और विष है। राका, विसर्जन, युगदीप, मानसी और आपका तक्षशिला, ठीक है ना। तो ये कह सकते हैं कि आपका छायावादी युग अर्थात आपका शुक्ल युग में इतना आपका था। हमने यहाँ पर जितने भी वीडियो बनाया है वो छोटे-छोटे वीडियो बनाया है ताकि आप एक वीडियो को पढ़ो और कंफ्यूज ना हो, उनको नोट करिए और किताबों के माध्यम से सभी कुछ आप पढ़ सकते हैं। वैसे हम आपको यहाँ पर चाहें तो एक वीडियो में सभी पूरा कंप्लीट कर देंगे, लेकिन ऐसा नहीं, यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा आपको पढ़कर यहाँ पर चलना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो आपका अगला वीडियो होगा वहाँ पर मिलेगा छायावादोत्तर युग, अर्थात जिसे बोलते हैं शुक्लोत्तर युग आपका हो जाता है, ठीक है ना। अभी भी आपको बता दें कि यहाँ पर देख सकते हैं कि काफ़ी कुछ आपको पढ़ने के लिए बाकी रह गया है, सब कुछ आपको पढ़ना है। अगर आपने अभी तक हमारे पुराने वीडियो को नहीं देखा है, मतलब जो आपके हिंदी साहित्य के पिछले वीडियो हैं प्लेलिस्ट में नहीं देखा तो उनको देख सकते हैं। यहाँ पर आपको सभी पॉइंट आपको दे दिए गए हैं, सब कुछ आपको कवर करा दिया गया है, पूरा का पूरा सब कुछ प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। एक तरफ से सब कुछ देख ला देख डालिए। ये समझिए कि एक घंटा या डेढ़ घंटा में सब पूरा आपका हिंदी साहित्य कवर हो सकता है। सब छोटे-छोटे पार्ट आपके बने हैं, आठ मिनट, दस मिनट, बारह मिनट ऐसे आपको मिले हैं, ठीक है ना। सब आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में, जो कि हमने आपको स्टार्टिंग में पूरा पूरा बता भी दिया है, तो इनको कवर कर सकते हैं, ठीक है। तीन या चार पार्ट में आपको कवर करना है जो आपके बाकी रह गए हैं। जैसे आपका यहाँ पर एक बाकी रह गया ना, उत्तर छायावादी हो गया, ये आपका छायावादोत्तर हो जाएगा, ठीक है। और फिर इसके बाद हम लोग यहाँ पर लाएंगे कौन सी, तो हम लोग लाएंगे कि उपन्यास और उपन्यास उपन्यासकार का नाम, ठीक है, नाटक, नाटककार का नाम, ठीक है। जैसे अभी आपने देखा कि जयशंकर प्रसाद का जो जरूरी थी वो हमने बता दिया है। अब ये भी पूछ लेता है कि जयशंकर प्रसाद की अधूरी, है ना, अंतिम आपकी कहानी क्या है, ये सब आपको मिलते हैं। तो परेशान मत होइए, जो क्वेश्चन आपके छूट रहे हैं ना वो सब आपके ऑब्जेक्टिव में मिल जाएंगे, ठीक है। पूरा का पूरे वीडियो देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट है कि पूरे के पूरे हिंदी साहित्य कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको पसंद आया है तो वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और प्ले लिस्ट के माध्यम से सभी वीडियो भी देखते रहें। शाम सात बजे हिंदी साहित्य की स्पेशल क्लास चालू कर दी गई है, तो आप उसे भी डेली का डेली यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम।